अलो फ्रेंट्स आज हमारे दोस्ता है कनु भाई तो आज हम पुछे नए अबनाने वाले है अज से आपर वेकस है चालो हो गया क्या बनाएंगे जो डिखते हैं क्या क्या मिलना है कि चन पर देखते हैं तो यह पे बटा का है लेकिन चार है प्याज नहीं दिख रहा है यह प्याज तो हमने आम को पकाने के लिए रख दिया है यह रहा है मेरे लिए सबसे डेंजर काम यही है आटा बनाने का और रोटिया तो मैं अच्छे से गोल बना लेता हूं लेकिन यही करना मुझे पसंद नहीं है हाँ यह सब काम हम कर लेता है इसमें हमें कोई दिकत नहीं है आप यह बड़े बड़े टुकड़े देखके डर मत जाना क्योंकि यह सब पेट में जाके पिगल ही जाने वाला है तो यह कोई टेंसेन वाली बात नहीं है कनुपे ने बड़िया रोटी बना दी हमारे लिए धिया क्या के बड़े है तया के वुदर हुद अबागे लिए कर दो आव कर दो में अब्रण से उने, सुछब कर दो भाट दिया है कि हमारे कनुभाई का ग्रेवी बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है यह सब यह खांड़ी में मिक्स करके सीधा चटनी बनाके तलका लगाएंगे सबसे बड़ी दिकत हमारी यह थी किचन नया बना है ना तो मुझे कुछ मालूमें क्या कहां पड़ा है ना हमारे कनुभाई को मालूमें तो हम सारे चीज़ को हमें अच्छे से डूना पड़ता है अच्छे से गड़ी नच्छे सासा ना मिक्री तो खाने के साथ हम लोग केसर भी खाने वाले हैं चुनागड की फेमस तौलडगीर की केसर केरी तो हमारा डिनर रेड़ी है इसमें एक अठिया वड़ी छास जुनागड की केरी और हमारे कनू भाई के हाथ की सबजी रोटी है तो इसी तरह हमारे साथ बने रहे हैं लाइक करें सब्सक्राइब करें अपना प्यार देना ना भुलें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर करें थेंक्यू वेरी माच